कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप लोगों का ACCA के AA की रिवीजन वीडियो सीरीज़ के अंदर। हम लोग कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको रिवाइज़ कराएं। आप लोग क्या करेंगे, मैं आपको वो गाइड कर देता हूँ। सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे और सबके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि एग्जाम्स जिसके भी आ रहे हैं उन्हें ये वीडियोस बहुत हेल्प करने वाली है। देखिए, ए, ए, बहुत ध्यान सुनिएगा इन बातों को और नोट कर लीजिए। ये दो चार मिनट बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जो मैं बताने वाला हूँ, नहीं तो आप लोग फिर बाद में बोलोगे सर हमें तो इस वीडियो में मज़ा नहीं आया। तो भाई मज़ा तभी आएगा जब आप पहले पूरी गाइडलाइंस जो है वो सुन लोगे। इन वीडियोस का फ़ायदा आप तभी उठाएं जब आप पहले डिटेल में डबल ए पढ़ चुके हैं, राइट। हम अपनी क्लासेस में जो भी बुक रेफर करवाते हैं आपको, उन्हीं बुक्स के हिसाब से हम लोग ये रिवीजन वीडियोस भी बना रहे हैं। एक बात। दूसरी बात, क्लासेस में मैंने आपको जो शुरू के छः सात घंटे लगा के बेसिक्स समझाया है वो बहुत ज़रूरी है। उसके बिना तो आप ये वीडियो देखने की सोचे भी ना। ऑल्दो पूरा सिलेबस कंप्लीट हो तभी आप देखें, लेकिन वो बेसिक्स बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। उसी से आपको सारी चीज़ों पे क्लैरिटी आएगी। ओके, वीडियोस की पेस जो है, स्पीड मैं थोड़ी सी फास्ट रखने वाला हूँ। अगर आपको ज़्यादा फास्ट लगे तो आप स्लो कर लीजिएगा, और अगर आप लोगों को स्लो लगे तो आप लोग फास्ट कर लीजिएगा। यूट्यूब में ऑप्शन होता है, है ना। एक बात और, अगर आप लोग ACCA के किसी भी लेवल की क्लासेस लेना चाहते हैं, learn91 dot com पे विजिट करें और क्लासेस में अपने आप को एनरोल करा लें। आपका रजिस्ट्रेशन हम लोग ACCA के साथ जो रजिस्ट्रेशन कॉस्ट होती है वो हम लोग बियर करते हैं, और आपको बहुत कम प्राइस में बहुत ज़बरदस्त हम लोग जो है वो कोशिश करते हैं कि, अ, वैल्यू प्रोवाइड कर पाएँ, राइट। तो all level classes available at learn91 dot com. चलिए अब हम लोग शुरुआत करते हैं अपनी रिवीजन की कि कैसे जो है हम लोगों ने इसको रिवाइज करना है। सो बेसिक्स ऑफ Assurance पे हम लोग जो है इस वीडियो के अंदर बातचीत करने वाले हैं। सबसे पहले Assurance है क्या? Assurance का सिंपल सा मीनिंग होता है ओपिनियन देना। हाँ जी, क्या देना? ओपिनियन देना स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन में। हमारे केस में स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन क्या होती है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है। ओपिनियन क्यों देते हैं? ताकि यूजर कॉन्फिडेंट डिसीजन जो है वो ले पाए। अच्छा, एक बात आपको और बता दूं कि जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे ना, वो मैं आपको बताता जाऊंगा कि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप उसे मार्क करते जाइएगा। आ जाओ लीजिए। Then उसके बाद, अ, Assurance से और क्या होता है? एक तो कॉन्फिडेंट डिसीजन हो पाता है, और साथ साथ में जो risk of information being incorrect है वो कम हो जाता है। इन सिंपल वर्ड्स, मिसस्टेटमेंट होने के चांसेस जो है वो कम हो जाते हैं। याद रखिएगा, जीरो नहीं हो जाते, कम हो जाते हैं। Opinion sufficient appropriate audit evidence के बेस पे जो है वो दिया जाता है। इसी पेज के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट बात है, Assurance क्या है? ओपिनियन है, कॉन्फिडेंट डिसीजन में काम आता है, इन्फॉर्मेशन के गलत होने के चांसेस कम हो जाते हैं, और आपका जो ओपिनियन है वो सफिशिएंट अप्रोप्रिएट Audit एविडेंस के बेसिस पे दिया जाता है। Now this is important from exam point of view, इसको हम लोग मार्क कर देते हैं कि ये आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि Assurance के पांच एलिमेंट्स क्या हैं। तो number one is three party involvement, practitioner, intended user, responsible party. Practitioner वो जो ओपिनियन देता है, इंटेंडेड यूजर वो जो डिसीजन लेना चाहता है एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन के बेसिस पे, रिस्पॉन्सिबल पार्टी वो जिसने वो इंफॉर्मेशन बनाई है। अप्रोप्रिएट सब्जेक्ट मैटर, ये वही है सब्जेक्ट मैटर जिस पे प्रैक्टिशनर ओपिनियन देगा। और हमारे केस में अप्रोप्रिएट सब्जेक्ट मैटर क्या हो गया, हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इंटेंडेड यूजर इस सब्जेक्ट मैटर को यूज करना चाहता है, रिस्पॉन्सिबल पार्टी ने इस, अ, सब्जेक्ट मैटर को जो है वो बनाया होता है। सूटेबल क्राइटेरिया, सूटेबल क्राइटेरिया क्या होता है? सूटेबल क्राइटेरिया बोले तो वो गाइडलाइंस, वो रेगुलेशन, वो पॉलिसीज जिनको ध्यान में रख के सब्जेक्ट मैटर बनना चाहिए था। अगर मैं आपकी बात करूं तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क, आपके, अ, I F R S, international financial reporting standards, right, और इनको ध्यान में रख के ये हमारे लिए सूटेबल क्राइटेरिया है जिनको ध्यान में रख के जो है हमारा सब्जेक्ट मैटर बनना चाहिए था। auditor जब चेक भी करता है, जब Assurance भी देता है, तो वो क्या करता है, वो सब्जेक्ट मैटर को कंपेयर करता है सूटेबल क्राइटेरिया से, क्या सब्जेक्ट मैटर सूटेबल क्राइटेरिया के हिसाब से बना है या नहीं बना है। इन शॉर्ट, क्या financial statement applicable financial reporting framework के हिसाब से बनी है या नहीं बनी है। देन सफिशिएंट अप्रोप्रिएट एविडेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि हमें Assurance में ओपिनियन देता, देना होता है और उस ओपिनियन को हम लोग तभी दे पाएंगे जब हमारे पास क्या होगा, सफिशिएंट अप्रोप्रिएट एविडेंस। इसको हम आने वाले चैप्टर्स में और अच्छे से रिवाइज करेंगे। Written assurance report, written assurance report यही है हमारा वो ओपिनियन या फिर वो कंक्लूजन जो अल्टीमेटली Assurance का एंड करता है, जो Assurance का मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो यही होता है, ओपिनियन या फिर कंक्लूजन देना। आइए, एक मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि जब आप यहाँ से पढ़ लें, एक बार रिवीजन कर लें, उसके बाद एक बार बुक खोल के जल्दी जल्दी रीड कर लीजिएगा, है ना। और क्वेश्चंस तो मैं आप लोगों को इतना मोटिवेट करता रहता हूँ कि भाइयों क्वेश्चंस किसी हाल में नहीं छोड़ने हैं। आपने स्टडी किट, एग्जाम किट दोनों के क्वेश्चंस करने हैं, कम से कम अपने एग्जाम किट के क्वेश्चंस दो दो बार करने हैं। आपको जो बुक हम रेफर करते हैं उसके तो करने ही करने हैं, उसके तो एग्जाम किट के क्वेश्चन करने ही करने हैं। और दुनिया जहान में जो और बहुत फेमस एग्जाम किट्स हैं उनको भी उठा लीजिए, उनके भी क्वेश्चंस कीजिए। और आपको एक गुड न्यूज़ दे दूं मैं कि मैं आपको जो भी बुक रेफर करता हूं उसके एग्जाम किट के सारे क्वेश्चंस आपके साथ सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा और साथ साथ में ऐसी रिवीजन वीडियोस भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश करूंगा, राइट। चलिए आ जाइए, अब बात करते हैं हमारे पास कितने तरह की Assurance होती है। तो एक लिमिटेड Assurance होती है, एक, एक आपकी रीजनेबल Assurance होती है, एक लिमिटेड Assurance होती है। पहले एक बात को समझ लीजिए। देखिए रीजनेबल का मतलब क्या होता है, हाई बट नॉट एब्सोल्यूट। जब हम, जब हम रीजनेबल Assurance दे रहे हैं तो हम कह रहे हैं कि yes we are giving you high degree of confidence but not absolute. जब हम लिमिटेड Assurance बोल रहे हैं तो हम बोलते हैं कि हम मॉडरेट या फिर लो लेवल ऑफ Assurance दे रहे हैं, मॉडरेट या लोअर लेवल ऑफ Assurance दे रहे हैं। ओके, आइए, तो यहाँ पर रीजनेबल कंक्लूजन्स निकलते हैं। रीजनेबल का मतलब कि हाँ, ये रीजनेबल का मतलब है कि yes we are highly satisfied कि भाई चीज़ें जो हैं वो ठीक है। लिमिटेड का, लिमिटेड का मतलब है वी आर सेटिस्फाइड कि चीज़ें गलत नहीं है, गलत नहीं लग रही हैं, राइट। अच्छा, देन उसके बाद रीजनेबल में सबसे इंपॉर्टेंट बात, थॉरो प्रोसीजर्स होते हैं, डिटेल प्रोसीजर होते हैं। खास करके रीजनेबल के अंदर मैं आपको बोलूँगा कि टेस्ट ऑफ कंट्रोल किया जाता है, फिर सब्सटैंटिव प्रोसीजर लगाए जाते हैं। देखिए, अब अगर आपने बेसिक्स नहीं देखे या आपने पहले नहीं पढ़ा Assurance, तो आपको ये चीज़ें अब दुख देंगी। और मैं चाहता हूं कि आप लोग ऐसा ना करें, आप लोग जो है अच्छे से पढ़ लें, तभी जो है चीज़ें क्लैरिफाई होंगी आपको। अब सब्सटैंटिव प्रोसेस समझाने के लिए मुझे चाहिए एक घंटा, टेस्ट ऑफ कंट्रोल समझाने के लिए मुझे चाहिए एक घंटा। ये चीज़ें मैंने आपको क्लासेस में अच्छे से समझा रखी हैं। तो यहाँ पे थॉरो प्रोसीजर होते हैं, यहाँ पे लेस डिटेल प्रोसीजर होते हैं, यहाँ पे सिर्फ मैनेजमेंट से इंक्वायरी करते हैं और एनालिटिकल प्रोसीजर्स लगा देते हैं। Okay, high level assurance, moderate level assurance. और यहाँ पे हमारा क्या काम होता है, हम बताते हैं जो सब्जेक्ट मैटर है, जैसे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, they confirm with suitable criteria in all material aspect. और यहाँ पे subject matter is plausible, plausible मतलब कि हाँ कोई मिसमैच नहीं लग रहा, प्लॉजिबल मतलब कि मिसमैच नहीं लग रहा, रीजनेबली चीज़ें मैच हो रही हैं। ओके, सो यहाँ पे सब्जेक्ट मैटर कंफर्म करता है सूटेबल क्राइटेरिया से, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंफर्म करती है आपकी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क से इन ऑल मटेरियल रेस्पेक्ट। और यहाँ पे सब्जेक्ट मैटर प्लॉजिबल है इन ऑल सर्कमस्टांसेस। प्लॉजिबल मतलब कोई इनकंसिस्टेंट चीज़ें हमें प्राइमा फेसी नहीं दिख रही हैं। अगर परचेज की, परचेज की एक सर्टेन वैल्यू है तो वो चीज़ें हमें दिखी हैं अकाउंट्स के अंदर, राइट। आइए, यहाँ पे पॉजिटिवली वर्डेड ओपिनियन आता है, यहाँ पे नेगेटिवली वर्डेड ओपिनियन आता है। यहाँ पे मोर रेगुलेशन एंड स्टैंडर्ड्स हैं, क्योंकि ये हमें रीजनेबल Assurance देना है तो बहुत सारे स्टैंडर्ड्स हैं इस चीज़ को गवर्न करने के लिए। यहाँ पे आपके स्टैंडर्ड्स बहुत कम हैं। इसका एग्जाम्पल External Audit है और इसका एग्जाम्पल है रिव्यू ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। एक बात मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे आपका क्लीन ओपिनियन आता है या फिर आपका, अगर मैं External Audit की बात करता हूँ, क्लीन ओपिनियन आता है या फिर मॉडिफाइड ओपिनियन आता है। ये वर्ड्स आपको मैंने बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में समझाए हैं। और मॉडिफाइड ओपिनियन तीन प्रकार का हो सकता है, याद कीजिए, qualified opinion, adverse opinion and disclaimer opinion. Qualified जब मटीरियल मिसस्टेटमेंट है लेकिन परवेजिव नहीं है। परवेजिव भी मैंने आपको समझा रखा है कि जनरली परवेजिव का मतलब होता है कि it is not confined to a single element. अगर कन्फाइंड है भी तो भी परवेजिव हो सकता है क्या? Answer is yes. In relation to financial statement उस आइटम का साइज कितना बड़ा है उसको ध्यान में रखते हुए वो तब भी परवेजिव हो सकता है। खैर आगे आएगा तो उसको भी रिवाइज करा दूँगा। आइए, देन एडवर्स मटीरियल मिसस्टेटमेंट है और परवेजिव भी है। डिस्क्लेमर हम लोग कब देते हैं? पहले एक और क्वालिफाइड यहाँ पे लिख देता हूँ, एक और क्वालिफाइड यहाँ पे लिख देता हूँ। क्वालिफाइड दो केस में आता है। मटीरियल मिसस्टेटमेंट है या नहीं, इसके लिए हम लोग है या नहीं, इसके लिए हम लोग sufficient appropriate audit evidence obtain नहीं कर पा रहे हैं और उसका इंपैक्ट परवेजिव नहीं है तो क्वालिफाइड। और मटीरियल मिसस्टेटमेंट है या नहीं, इसके लिए हम लोग sufficient appropriate audit evidence obtain नहीं कर पा रहे हैं और परवेजिव इंपैक्ट है तो हम लोग डिस्क्लेमर देते हैं, राइट। ये हो गई थोड़ी सी बातें यहाँ पे। External Audit engagement फिर याद दिला दूँ, this is a revision video. आपकी सब्जेक्ट पे पहले एक बार थॉरो स्टडी होनी ज़रूरी है। ये वीडियो देखने के दो तरीके हैं। नंबर वन, हो सकता है कि आप लोग पहले, आप लोग पहले एक बार पूरी रीडिंग करके ये वीडियो देखें, या फिर ये हो सकता है दूसरी अप्रोच कि आप पहले वीडियो देख लीजिए और उसके बाद रीडिंग कर लीजिए, और तीसरी अप्रोच है कि वीडियो देखिए और साथ-साथ जो है वो टॉपिक्स की रीडिंग करते रहिए। Now what is external audit engagement? External audit engagement एक एग्जांपल है किसका? रीजनेबल Assurance engagement का, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। पर्पस क्या होता है External Audit engagement का, जरा ध्यान रखिए।
बेटा Assurance का ही पर्पस क्या होता है? To enhance the degree, to enhance the degree of confidence of the decision maker, intended user. और इसलिए आपके External Audit engagement का भी पर्पस यही होता है कि degree of confidence of intended user of the financial statement बढ़ाया जा सके। बेसिकली जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसके ऊपर जो उसके यूजर्स हैं उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बढ़ाया जा चुके। और ये कैसे, कैसे होता है? बढ़ाया जा सके। और ये कैसे होता है? auditor जो है एक ओपिनियन एक्सप्रेस करता है on financial statement. Basically auditor जो है वो Assurance देता है ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट। क्या Assurance देता है? क्या Assurance देता है? That whether financial statement give a true and fair view, give a true and fair view. हाँ जी, come on, whether financial statement give a true and fair view. True का मतलब है फैक्चुअली करेक्ट होना चाहिए और फेयर का मतलब है कि अनबायस्ड इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। कभी-कभी इंफॉर्मेशन फैक्चुअली करेक्ट होने के बाद भी जो है वो बायस्ड हो सकती है, specifically in case of provisions etcetera, right. तो ट्रू एंड फेयर व्यू, देखिए auditor ओपिनियन एक्सप्रेस करेगा तो एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो ट्रू एंड फेयर व्यू देते हैं या नहीं, एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो प्रिपेयर्ड है in accordance with the applicable financial reporting framework. अ, ये हो गया सूटेबल क्राइटेरिया। फाइनेंशियल स्टेटमेंट हमारे हो गए, क्या बोलते हैं, अ, सब्जेक्ट मैटर, और auditor हमारा हो गया प्रैक्टिशनर, और यूजर हमारे पास हो, जो हो गए वो हो गए इंटेंडेड यूजर। और याद रखिएगा management, those charge with governance etcetera, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं वो हो गए हमारे लिए कौन? कम ऑन टेल मी, जल्दी से बता दीजिए, responsible party. Then objective of auditor. Objective of auditor हमें बहुत सिंपल, बहुत अच्छे से पता है, हमने बहुत बार इसको जो है पढ़ा है क्लास के अंदर, बहुत डिटेल में पढ़ा है। The objective is to obtain reasonable assurance that whether financial statement are free from material misstatement, whether due to fraud or error. कुछ बातें रीजनेबल मतलब high but not absolute. Financial statement हमें पता है क्या होती हैं। मटीरियल मिसस्टेटमेंट, मटीरियल हम लोगों को पता होना चाहिए क्या होता है। ऐसी कोई भी चीज़ जो judgement of the user of the financial statement के ऊपर इंपैक्ट डाल पाए उसे हम लोग मटीरियल बोलते हैं। हो सकता है एक आइटम भी मटीरियल हो, हो सकता है बहुत सारी मिसस्टेटमेंट्स मिलके जो है वो मटीरियल बने। मिसस्टेटमेंट क्या होती है? डिफरेंस। डिफरेंस जो होना चाहिए था एज पर एफ आर एफ और जो हुआ इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट। याद कीजिए, बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया हुआ है। व्हाट इज मिसस्टेटमेंट? डिफरेंस जो होना चाहिए था और जो हुआ, जो होना चाहिए था एज पर एफ आर एफ, जो हुआ in the financial statement, in amount, classification, presentation and disclosure. Amount, classification, presentation और डिस्क्लोजर मैं आपको हमेशा एक एग्जांपल देता हूँ। मशीनरी खरीदी एक लाख, दस हज़ार रुपये का जो है उसके इंस्टॉलेशन पे खर्चा किया। तो मित्रों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, ये दस हज़ार रुपये जो हैं ये मशीनरी के साथ ही ऐड होकर दिखाएंगे ना, machinery account debit to bank, है ना। अगर machinery to installation, machinery installation to bank दिखा दिया तो वो गलत ट्रीटमेंट हो जाएगी, उसे हम फिर मिसस्टेटमेंट बोलेंगे। तो पहला ऑब्जेक्टिव यही है, रीजनेबल Assurance ऑब्टेन करना that whether financial statement are free from material misstatement whether due to fraud और एरर। और दूसरा ऑब्जेक्टिव ये है ओपिनियन एक्सप्रेस करना on the financial statement that whether financial statement are prepared in all material respect as per applicable financial reporting framework. और तीसरा ऑब्जेक्टिव बन जाता है कि भैया रिपोर्ट करना ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे and communicate as required by international standards of auditing in accordance with the auditors finding. लीजिए नाउ, uh, Audit की Need क्या है? Audit की Need ये है, देखो जी, सबसे पहले इन्वेस्टर्स जो हैं, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से, लिमिटेड लाइबिलिटी ऑर्गेनाइजेशंस बड़ी हैं और इसकी वजह से audit की Need भी बड़ी है। इन्वेस्टर्स जो हैं कंपनी को ओन करते हैं, कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। डायरेक्टर्स कंपनी को मैनेज करते हैं, उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं। डायरेक्टर्स के पास बहुत सारे रीज़न होते हैं कि भाई साहब वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को मैनिपुलेट करें, और इसलिए audit चाहिए ये देखने के लिए, इसलिए ये audit चाहिए होता है क्योंकि audit एक तरीके से एक इंडिपेंडेंट रिव्यू है, एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को जो बनाई डायरेक्टर्स ने है, लेकिन, लेकिन उनका इंटरेस्ट, उनके अंदर इंटरेस्ट डायरेक्टर और शेयर होल्डर दोनों का है। तो audit से हम लोग ये देखते हैं कि भाई हमारी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो ट्रू एंड फेयर व्यू दे रही है या नहीं। आइए, देन एडवांटेजेस ऑफ ऑडिटिंग, बहुत आसान, मार्केट में रेपुटेशन बढ़ जाती है, मैनेजमेंट को वैल्यू एडिशन मिलता है, मैनेजमेंट को बहुत सारी ऐसी इंसाइट्स मिलती हैं जिससे मैनेजमेंट अपने आप को इंप्रूव कर पाती है। आईसी, इंटरनल कंट्रोल, अब देखिए इंटरनल कंट्रोल मैंने आपको क्लास में बहुत डिटेल में समझाया है, यहाँ पे हम लोग बहुत बेसिक से चर्चा करेंगे। इंटरनल कंट्रोल, इंटरनल कंट्रोल में कोई भी अगर दिक्कत होती है तो वो भी सामने आ सकती है audit की मदद से। ऑल दो auditor का ऑब्जेक्टिव नहीं होता इंटरनल कंट्रोल पे ओपिनियन देना, बट इंटरनल कंट्रोल में कोई वीकनेस है जो audit के दौरान मिले तो वो auditor जो है वो कम्युनिकेट कर सकता है मैनेजमेंट को। अच्छा, act as a deterrent to bias, error और फ्रॉड। आप समझ लीजिए, इसके लिए आसान वर्ड बताता हूँ, एज अ बैरियर, auditor का खौफ, auditor का डर जो है वो बना रहता है और लोगों में एक साइकोलॉजिकल प्रेशर रहता है कि यार अकाउंट सही बनाने चाहिए, एरर है तो नहीं चेक कर लो, नहीं तो आके auditor डांटेगा, auditor देख लेगा, डांटेगा तो नहीं मतलब auditor देखेगा तो फिर और ज़्यादा जो है वो चेकिंग होगी। तो इस सब चीज़ों से भी audit बचाता है। और साथ साथ में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की जो क्रेडिबिलिटी है, जो विश्वसनीयता है, जो बेसिकली विश्वास है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे, वो बढ़ता है in the eyes of stakeholder. Now this topic is very important from exam point of view, very very important कि एक्सपेक्टेशन गैप क्या होता है। देखिए हमें पता है auditor रीजनेबल assurance ऑब्टेन करता है। रीजनेबल क्या होता है? हाई बट नॉट एब्सोल्यूट। क्यों रीजनेबल assurance ऑब्टेन करता है मैं उसके पीछे बता देता हूँ। उसके पीछे कारण है इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑफ ऑडिटिंग, जो भी हम लोग पढ़ने वाले हैं, राइट। लेकिन लोग बात क्या गलत गलत समझ लेते हैं, लोग सोचते हैं कि auditor सारी ट्रांजैक्शन चेक करता है। Answer is no, auditor sampling करता है। लोग सोचते हैं कि auditor फ्रॉड और एरर सारे डिटेक्ट कर लेगा। नहीं, याद, याद रखिए auditor ने रीजनेबल assurance दी है कि भाई financial statement free from material statement whether due to fraud और एरर। उसने एब्सोल्यूट स्टेटमेंट नहीं दी कि मैं ये कह रहा हूँ कि इस, इसमें तो कोई फ्रॉड और एरर है ही नहीं, ठीक है। Auditor गिव्स रीजनेबल assurance, ये एक्सपेक्टेशन गैप नहीं है, ये एक्सपेक्टेशन गैप का कारण है, ये एक्सपेक्टेशन गैप का कारण है। अच्छा, auditor गिव, अगर ये लिखा हो auditor गिव एब्सोल्यूट assurance, तो ये एक एक्सपेक्टेशन गैप हो जाएगा। एक्सपेक्टेशन गैप मतलब auditor से हम क्या एक गलत जो एक्सपेक्टेशन लगा के बैठे हैं उसे हम बोलते हैं एक्सपेक्टेशन गैप। auditor का काम क्या है और हम क्या सोच रहे हैं उसका काम क्या है, इसके बीच में जो डिफरेंस है वो आ जाता है expectation gap. Auditor prepares financial statement, this is expectation gap. Auditor financial statement नहीं बनाता है। Auditor design, implement and maintain internal control, again this is an expectation gap. Internal control बनाना तो दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस और मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना भी मैनेजमेंट और दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। An unmodified opinion mean company is a going concern, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। गोइंग कंसर्न के बारे में auditor कुछ नहीं बोलता है, फ्यूचर वायबिलिटी के बारे में auditor कुछ नहीं बोलता है, राइट। एंड आपको एक बात और बता दूं, देखिए गोइंग कंसर्न का डिस्क्लोजर अगर सही नहीं है तो auditor ज़रूर बोलेगा I S A 570। लेकिन, लेकिन, लेकिन ध्यान से सुनिए मेरी बात को, गोइंग कंसर्न को लेके कुछ चीज़ें थी और मैनेजमेंट ने वो डिस्क्लोज करी हैं, मैनेजमेंट ने वो डिस्क्लोज करी हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, तो auditor अब अनमॉडिफाइड ओपिनियन ही देगा, क्योंकि auditor ने चेक करना है कि जो, जो होना चाहिए था वो हुआ है। अगर मैनेजमेंट ने वो किया है तो भैया मेरा, अ, मॉडिफाइड, मेरा ओपिनियन जो है वो अनमॉडिफाइड आने वाला है। आइए, Then the independent auditor's report confirms financial statement are accurate. This is also an expectation gap. This is a myth. ज़रूरी नहीं है कि भाई पहली बात तो एक्यूरेट वर्ड आता ही नहीं है, ट्रू एंड फेयर वर्ड आएगा। एक्यूरेट मतलब फिर से वही 100% एक्यूरेसी की तरफ इशारा हो रहा होता है। Limitation of audit, very important from exam point of view again. So first is nature of financial reporting. देखिए फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एक ऐसा प्रोसीजर है जिसके अंदर बायसनेस इन्वॉल्व है, जिसके अंदर प्रोविजंस इन्वॉल्व है, जिसके अंदर वैल्यूएशन इन्वॉल्व है, और ये सब जजमेंट वाली चीज़ें हैं। अब आप ये सोचिए कि एक चीज़ जो बनी ही जजमेंट पे है उसको चेक कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि उसके लिए कोई फिक्स्ड प्रिंसिपल्स नहीं है। तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में बहुत सारे ऐसे आइटम्स होते हैं जहाँ पे inherent volatility, inherent variability involve है, एंड auditor कितने प्रोसीजर लगा ले वो इनहेरेंट वेरिएबिलिटी को उससे बाहर नहीं निकाल सकता। नेचर ऑफ audit प्रोसीजर, देखिए audit है, इन्वेस्टिगेशन नहीं है, हमारे पास कोई लीगल पावर्स वगैरह नहीं होती हैं। ऑडिटर्स की ट्रेनिंग भी ऐसी नहीं होती है कि वो जाके, अ, वेल ऑर्गेनाइज स्कीम्स वाले जो फ्रॉड होते हैं उनको डिटेक्ट कर पाएँ। Then timeliness of financial reporting and balance between benefit and cost. Financial reporting की भी टाइमलाइन है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की भी टाइमलीनेस है, क्योंकि अगर इन्फॉर्मेशन टाइम पे नहीं मिलेगी उसके यूजर्स को तो उस इन्फॉर्मेशन की कोई भी वैल्यू नहीं होगी। एंड शेयर होल्डर्स हमेशा चाहते हैं कि कम से कम कॉस्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिल पाए हम लोगों को। ऐसा ना हो कि audit के बेनिफिट्स तो कम रह जाएं, उसकी कॉस्ट एक्सीड कर जाए, और इसी के चलते auditor जो है सारी ट्रांजैक्शन चेक नहीं करता है। Auditor सैम्पलिंग को जो है वो चूज़ करता है और उसके बेसिस पे अपने ओपिनियन देता है। देन कुछ ऐसी असर्शंस हैं और सब्जेक्ट मैटर्स हैं जिनका इफेक्ट, जिनका effect having significant effect on the, uh, auditor's ability to detect the material misstatement. देखिए कुछ ऐसी, uh, आपके पास मैं बोलूँगा कुछ ऐसे असर्शंस और सब्जेक्ट मैटर्स हैं जिनका सिग्निफिकेंट होता है, सिग्निफिकेंट इफेक्ट होता है on auditor's ability to detect material misstatement पे, मतलब सिग्निफिकेंट नेगेटिव इंपैक्ट होता है, यानी कि इन असर्शंस के केस में auditor की ability to detect material misstatement जो है वो और ज़्यादा कम हो जाती है। इन शॉर्ट कुछ ऐसे सब्जेक्ट मैटर्स और कुछ ऐसे असर्शंस हैं, कुछ ऐसे सब्जेक्ट मैटर्स और कुछ ऐसे असर्शंस हैं जिनके चलते auditor की ability to detect material misstatement पे limitations लग जाती हैं। वो कैसे, कौन से सब्जेक्ट मैटर्स हैं मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि केस ऑफ फ्रॉड है, जैसे कि related party relationship and transactions हैं, related party relationship, related party relationship and transactions हैं, ओके, इसमें शॉर्ट में आर पी आर टी बोल देता हूँ। जैसे कि, अ, compliance with law and regulation के मुद्दे हैं, क्योंकि auditor को सारे लॉ पता हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। Compliance with law and regulation L R लिख देते हैं। और साथ साथ में जैसे कि कुछ फ्यूचर इवेंट्स हैं जो कंपनी की गोइंग कंसर्न पे इम्पैक्ट डाल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे auditor की ability to detect material misstatement थोड़ी सी कमज़ोर पड़ जाती है, थोड़ी सी क्या पड़ जाती है, कमज़ोर पड़ जाती है। आइए, देन बात करते हैं हम लोग रिव्यू engagements में। Review engagement is basically a limited assurance engagement. और रिव्यू engagement में हम लोग करते क्या हैं, हम लोग इंक्वायरी और एनालिटिकल प्रोसेस लगाते हैं। याद रखिएगा audit में, audit में हमारे प्रोसेस ज़्यादा थॉरो होते हैं, ज़्यादा डिटेल्ड होते हैं। वहाँ पे हम लोग टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी करते हैं, टेस्ट ऑफ डिटेल भी करते हैं, एनालिटिकल प्रोसेस भी लगाते हैं, रिस्क असेसमेंट भी करते हैं। यहाँ पे हम लोग सिर्फ इंक्वायरी करते हैं, एनालिटिकल प्रोसेस लगाते हैं और हम लोग ये कंक्लूड करते हैं दैट हमारी नज़रों में, हमारी अटेंशन में कुछ ऐसा नहीं आया जिससे हमें बिलीव हो that financial statement are not prepared in all material respect in accordance with the applicable financial reporting framework. हम बेसिकली बताते हैं कि हमारी नज़रों में ऐसा कुछ आया या नहीं आया। और अगर नहीं आया तो हम लोग बोल देते हैं कि जी बहुत ही बढ़िया है कि आ, हमारी नज़रों में ऐसा कुछ भी जो है वो नहीं आया है। लीजिए, तो ये हमारा रिव्यू engagement का पॉइंट भी हमने कवर कर लिया। और याद रखिएगा रिव्यू engagement में हम लोग नेगेटिव कंक्लूजन देते हैं, जो लिमिटेड assurance engagements होते हैं वहाँ पे हम नेगेटिव कंक्लूजन देते हैं कि हमारी नज़रों में ऐसा कुछ नहीं आया जिससे हमें लगता हो कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो एज पर एफ आर एफ नहीं बने हैं। ओके, चलिए फिर कुछ छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं। अकाउंटेबिलिटी क्या होती है? Accountability is basically holding people responsible for their action. And आप आगे चल के कोर कॉर्पोरेट गवर्नेंस जब पढ़ेंगे तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस का कोर यही होता है कि भाई people should be held responsible for their actions, right. And directors जो हैं वो अकाउंटेबल होते हैं शेयर होल्डर्स को for the way in which they run the company. Agency क्या होती है? जहाँ पे एक पार्टी जिसे हम प्रिंसिपल बुलाते हैं अदर पार्टी को एम्प्लॉय करती है to perform task on their behalf, right. तो शेयर होल्डर हमारे प्रिंसिपल होते हैं और वो डायरेक्टर्स को जो है एजेंट बनाते हैं कि भाई हमारी कंपनी हमारे बिहाफ पे आप रन करो। फिर आता है एक छोटा सा कॉन्सेप्ट स्टीवर्डशिप का। स्टीवर्डशिप क्या है? स्टीवर्डशिप इज बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक तरीके की, भैया आपने दूसरे के रिसोर्सेज के अच्छे केयर जो है वो करना है। और इस तरह के रिलेशनशिप को हम लोग फिड्यूशरी रिलेशनशिप भी बोलते हैं। Fiduciary relationship is a relationship of good faith और ये डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर्स के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो डायरेक्टर्स जो है बेसिकली स्टीवर्ड्स होते हैं कंपनी के, यानी कि कंपनी के रिसोर्सेज का कंपनी के बिहाफ पे वो ध्यान रखते हैं। तीनों कॉन्सेप्ट को अगर मिक्स करूं तो वो ये है कि देखिए डायरेक्टर्स अकाउंटेबल हैं शेयर होल्डर्स को, शेयर होल्डर प्रिंसिपल हैं और डायरेक्टर्स जो है एजेंट हैं। डायरेक्टर्स जो हैं वो स्टीवर्ड भी हैं क्योंकि उन्हें जो है एक फिड्यूशरी रिलेशनशिप निभाना है कंपनी और शेयर होल्डर्स के साथ और ध्यान भी रखना है रिसोर्सेज का। देन स्टेक होल्डर्स का कॉन्सेप्ट, ऑल्दो ये आप लोगों को पता है स्टेक होल्डर्स डिफरेंट डिफरेंट तरह के जो है ग्रुप्स होते हैं जिनका एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंटरेस्ट होता है। सबसे पहले तो शेयर होल्डर जो पैसा लगाते हैं या ओनर होते हैं, इंप्लॉइज जो वहाँ पे काम करते हैं उन्हें देखना है कि भाई कंपनी जो प्रॉफिट्स दिखा रही है वो सही दिखा रही है कि नहीं, क्योंकि कभी-कभी प्रॉफिट्स पे जो है उनकी सैलरी डिपेंडेंट होती है, कंपनी वर्किंग कंडीशन सही दे रही है कि नहीं। मैनेजमेंट ये ऑर्गेनाइजेशन को चलाती है। कस्टमर्स, कस्टमर्स भी चाहते हैं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन से डील करना जिनकी रेपुटेशन अच्छी हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूँ कि आप लोग गाड़ी लेने जा रहे हैं तो जनरली स्पीकिंग आप नई कंपनी से जो है थोड़ा सा झिझकते हैं गाड़ी लेने से, क्योंकि आपको पता है कि भैया कल को चली गई तो दिक्कत हो गई। देन सप्लायर्स, सप्लायर्स आपको पैसा देते हैं, आपको माल देते हैं, तो वो जो आपको रॉ मटेरियल देंगे, जो भी देंगे, वो एश्योर करना चाहेंगे कि पैसा जो है हमें वापस मिले। लेंडर्स आपको लोन देते हैं, ये भी स्टेक होल्डर है। गवर्नमेंट आपसे टैक्सेस लेती है और ये भी जो है वो स्टेक होल्डर है। लीजिए ये हो गया हमारा पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ पे समाप्त। उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको एंजॉय किया। एंजॉय किया तो प्लीज़ सबके साथ शेयर कीजिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप लोगों को ACCA की किसी भी लेवल की क्लासेस लेनी है तो आप learn91 डॉट कॉम पर जा सकते हैं। ओके, चलिए, all the best, God bless you, take care guys.